जय हिंद, Future Of India और आप सभी लोगों का स्वागत है। मैं हूं हिमांशु कुमार और आप देख रहे हैं ऑल इन वन कार्यक्रम। आपको पता है शाम के सात बज चुके हैं और सात बजे मेरा ये डेली का प्रोग्राम आता है ऑल इन वन, जिसमें मैं दिन भर के जो कुछ चुनिंदा स्टॉक चुन कर लाता हूँ, खासकर छोटी कंपनियाँ, क्योंकि छोटी कंपनियों में ही पैसा ज़्यादा बनता है और बहुत जल्दी बनता है। इसलिए मेरा मकसद होता है कि कुछ ऐसे शानदार दमदार पेनी स्टॉक लेकर आऊँ जिसके बारे में आपको बताऊँ और आप यदि इन्वेस्टमेंट करेंगे लंबी अवधि के लिए तो आपका शायद कुछ भला हो सके। तो आज के इस वीडियो में तीन ऐसे शानदार और धमाकेदार स्टॉक लेकर आया हूं जिसके बारे में आपको जानना चाहिए, समझना चाहिए और यदि अपनी सूझबूझ से इसमें इन्वेस्टमेंट करते हैं तो आपको आने वाले समय में कंपनी काफ़ी अच्छा रिटर्न निकाल कर दे सकती है। तो शुरुआत करते हैं आज के दिन की जो हमारी पहली कंपनी है उसका नाम है विकास लाइफ केयर। देखिए विकास लाइफ केयर, वैसे इसके बारे में आप हो सकता है कि आपका पहले से इसमें इन्वेस्टमेंट हो, तो जिन लोगों का पहले से इसमें इन्वेस्टमेंट होगा वो भी समझेंगे कि आगे की इसमें रणनीति क्या अपना कर चलनी है, ताकि नुकसान यदि हो रहा है तो उस नुकसान की भरपाई हो सके और लंबी अवधि में आपका बेहतर पैसा इस स्टॉक में बन सके। तो विकास लाइफ केयर के बारे में बात करते हैं। देखिए विकास लाइफ केयर जो कंपनी है, सबसे पहले इसकी यदि काम की बात करें तो ये स्पेशलिटी केमिकल बनाने वाली कंपनी है और साथ में पॉलीमर तथा प्लास्टिक प्रोडक्ट्स भी कंपनी बनाती है। देखिए ये सब कंपनी का बेसिक काम होगा। अभी इन दिनों देखें तो कंपनी अपना बिजनेस लगातार एक्सपेंड कर रही है और बिजनेस एक्सपेंड करे तो अभी ये कंपनी एफएमसीजी के बिजनेस में भी कूद पड़ी है। शशि बेरीवाल की एक कंपनी है, एफएमसीजी में काम करती है और साथ में अर्धसैनिक कैंटीन है। अर्धसैनिक कैंटीन जो सेना में खाना वाना प्रोवाइड करने का काम करती है, उसमें देखेंगे तो ये कंपनी ने हाल ही में तकरीबन इक्यावन परसेंट और तीस परसेंट के आसपास स्टेक एक्वायर किया है शशि बेरीवाल और अर्धसैनिक कैंटीन में। यानी कि एफएमसीजी के सेक्टर में कंपनी अपना रुतबा बढ़ा रही है। और इसके अलावा यदि बात करें तो ये company Genesis gas solution, Genesis gas solution इसकी एक सब्सिडरी कंपनी है। इस कंपनी से आने वाले समय में विकास लाइफ केयर को काफ़ी फायदा होने वाला है, क्योंकि सब्सिडी ये जो जेनेसिस गैस सॉल्यूशन है इसमें अडानी का भी कुछ इन्वेस्टमेंट है और ये जो कंपनी है जेनेसिस गैस सॉल्यूशन भारत में गैस घरेलू स्तर पर गैस डिस्ट्रीब्यूशन का सबसे बड़ा बाजार इसी कंपनी के पास है। तो आने वाले समय में जेनेसिस गैस सॉल्यूशन से विकास लाइफ केयर को एक अच्छा खासा फायदा होते हुए दिख सकता है। और जब विकास लाइफ केयर अपना बिजनेस लगातार एक्सपेंड कर रहा है तो इस एक्सपेंडेशन का फायदा कहीं ना कहीं कंपनी के बिजनेस व्यापार पर होते हुए भी दिख रहा है। यदि मैं आपको बताऊं तो अभी हाल में देखेंगे इस कंपनी के जो क्वार्टरली रिजल्ट आए हैं उसमें इसका प्रॉफिट एक सौ इकतीस करोड़ के आसपास, सॉरी जो टोटल सेल्स हुआ एक सौ इकतीस करोड़ के आसपास हुआ है, जो कि पिछले इसके पिछले क्वार्टर में सिर्फ एक सौ अट्ठाईस करोड़ के आसपास था और उसके पिछले क्वार्टर में छियासी करोड़ के आसपास था। यानी कि आप देख सकते हैं विकास लाइफ का जैसे जैसे अपना बिजनेस एक्सपेंड कर रहा है उसका फायदा इसके नंबर पर जो क्वार्टरली रिजल्ट आ रहे हैं उस पर होते हुए दिख रहा है। इसके अलावा देखेंगे तो कंपनी का जो प्रॉफिट हुआ है यह भी दिसंबर क्वार्टर में बढ़कर आठ करोड़ हो गया है, जो कि पिछले क्वार्टर में सिर्फ दो करोड़ ढाई करोड़ के आसपास था और उसके पिछले क्वार्टर में दो करोड़ तीस लाख के आसपास था। यानी कि सेल्स बढ़ रहा है तो कंपनी का प्रॉफिट भी बढ़ रहा है और फंडामेंटल भी कंपनी का धीरे धीरे स्ट्रॉन्ग हो रहा है। तो इसलिए विकास लाइफ केयर पर नजर बनाकर रखना जरूरी है। यहाँ पर आप देख सकते हैं अभी इसका जो पी है सत्रह के आसपास है, यानी कि अभी वैल्यूएशन वाइज स्टॉक काफ़ी सस्ता है और शेयर वाइज भी देख सकते हैं शेयर सिर्फ चार रुपये के आसपास है, यानी कि वैल्यूएशन वाइज भी सस्ता है और इस कंपनी का शेयर प्राइस भी सस्ता है। यदि लंबी अवधि के लिए आप इसमें इन्वेस्टमेंट करके चलते हैं तो ये स्टॉक आपको अच्छा खासा कमाई कराकर दे सकता है। तो ये बात होगी विकास लाइफ केयर के। चलते हैं हम लोग अपने अगली कंपनी की तरफ। अगली जो कंपनी है उसका नाम है विकास इकोटेक लिमिटेड। देखिए विकास इकोटेक को आप विकास लाइफ केयर का छोटा भाई समझ सकते हैं, क्योंकि ये जो कंपनी है ये भी स्पेशलिटी केमिकल बनाती है। लेकिन ध्यान देने वाली बात है कि ये कंपनी सिर्फ और सिर्फ स्पेशलिटी केमिकल बनाने पर ही ध्यान देती है, सिर्फ एक ही चीज़ बनाती है, जबकि विकास लाइफ केयर मल्टीपल बिजनेसों में कूदा हुआ है। इस कंपनी का मार्केट कैप देखेंगे तो तकरीबन तीन सौ चार करोड़ के आसपास कंपनी का मार्केट कैप है और शेयर प्राइस सिर्फ साढ़े तीन रुपये के आसपास चल रहा है। और इसका जो पी रेशियो देखेंगे तो वह भी तैंतीस के आसपास है। वैल्यूएशन वाइज थोड़ा सा स्टॉक महंगा है, लेकिन आपको पता है कि पेनी स्टॉक इंडिया में महंगा होते ही है, तो कोई खास दिक्कत की बात नहीं। कमाल की बात है कि इस कंपनी का जो बुक वैल्यू है दो रुपया छियालीस पैसा के आसपास है और उसका शेयर प्राइस जो है बुक वैल्यू से ऊपर है, यानी कि थोड़ा सा स्ट्रॉन्ग पॉइंट है। अब यहाँ पर रिटर्न ऑन इक्विटी देखेंगे तो रिटर्न ऑन इक्विटी एक परसेंट से भी कम है, यानी कि इसमें जब आप इन्वेस्टमेंट करेंगे तो उस पर आपकी जो कमाई होगी उसमें थोड़ा समय लग सकता है, इस बात को आप ध्यान में रखेंगे। और रिटर्न ऑन कैपिटल एम्प्लॉयड की बात करें आरओसी की तो सात परसेंट है, ये काफ़ी शानदार बात है। देखिए कंपनी के ऊपर कर्जा है पैंसठ करोड़ के आसपास। हालांकि ध्यान देने वाली बात यह है कि कर्जा कम हुआ है पिछले कुछ समय में, क्योंकि इस जो पिछले क्वार्टर में ये सितंबर क्वार्टर का मैं आपको डाटा बता रहा हूँ और उसके पिछले क्वार्टर का जो ये ये डाटा है तिरानवे करोड़ के आसपास है, यानी कि कर्जा कम हुआ है। और जो रिजर्व की बात करें तो अभी इस कंपनी के पास एक सौ चालीस करोड़ के आसपास रिजर्व है, जो कि बढ़ा पिछले क्वार्टर में देखेंगे तो एक सौ तैंतीस करोड़ के आसपास रिजर्व था, यानी कि तीन तीन माह में कंपनी के कर्जे भी कम हुए और रिजर्व भी बढ़ा, इसलिए कंपनी का फंडामेंटल ओवरऑल देखें तो बेहतर है इसके मार्केट के लिहाज से, और इसमें आपको इन्वेस्टमेंट करने के बारे में जरूर विचार करना चाहिए। चलते हैं अपने अगली कंपनी की तरफ। हमारी जो अगली कंपनी है उसका नाम है शालीमार प्रोडक्शन। देखिए शालीमार प्रोडक्शन के बारे में शायद हो सकता है पहले आपने नाम नहीं सुना हो, लेकिन ये जो कंपनी है ये भी एक पेनी स्टॉक जब बात करते हैं तो काफ़ी शानदार कंपनी निकल कर सामने आती है। इस कंपनी का जो काम है ये मीडिया और मीडिया प्रोडक्शन के क्षेत्र में काम करती है। हालांकि ये कोई न्यूज़ चैनल नहीं चलाते, लेकिन इंटरटेनमेंट के क्षेत्र में कंपनी काम करती है, धारावाहिक वारावाहिक ये कंपनी बनाती है। और अभी हाल ही में सुनने को आया था कंपनी का एक ओ टी टी जो इन दिनों प्लेटफॉर्म आ रहा है, खुद का ओ टी टी प्लेटफॉर्म लॉन्च करने जा रही है, लेकिन अभी तक उसके बारे में कोई ऑफिशियल न्यूज़ निकल कर सामने नहीं आई है। लेकिन कंपनी का जो फंडामेंटल है उसके हिसाब से यदि आप इन्वेस्टमेंट करते हैं तो आने वाले समय में आपको कुछ बेहतर रिटर्न मिलते हुए दिख सकते हैं। यदि बात करें मार्केट की तो मार्केट कैप सिर्फ पचास करोड़ के आसपास है और शेयर प्राइस सिर्फ पचास पैसे के आसपास है। क्या शानदार कॉम्बिनेशन है, मार्केट के भी पचास करोड़, शेयर प्राइस पचास पैसे। और पी रेशियो देखिए अभी इसका मुझे जब मैं एनालिसिस कर रहा था तो पता नहीं चला, लेकिन यदि शेयर वाइज इसके मार्केट के हिसाब से देखें तो शेयर प्राइस काफ़ी सस्ता है और बुक वैल्यू एक रुपये के आसपास है। हालांकि यहाँ पर टेंशन की बात है कि इस कंपनी का जो शेयर प्राइस है बुक वैल्यू से कम है, ये थोड़ा सा एक निगेटिव पॉइंट है। सामान्यतः जो कंपनी का शेयर प्राइस होता है बुक वैल्यू से ऊपर ही होना चाहिए। रिटर्न ऑन इक्विटी एक परसेंट से कम है, आधा परसेंट से भी कम है, ये चिंता की बात है। आपके इन्वेस्टमेंट पर रिटर्न मिलने में कुछ समय लग सकता है, इसलिए आपको इसमें धीरज बना कर रखना होगा। रिटर्न ऑन कैपिटल एम्प्लॉयड जिसको आर ओ सी कहते हैं यह भी एक परसेंट से कम है। बात कर लें इस कंपनी में डेप्ट की तो इसके ऊपर तकरीबन तैंतीस लाख के आसपास डेप्ट है, जो कि हाल ही में बढ़ा है, जबकि पिछले क्वार्टर में देखेंगे तो सिर्फ एक लाख के आसपास डेप्ट था, अभी बढ़कर तैंतीस लाख के आसपास हो गया, क्योंकि इसके जो क्वार्टर के नंबर आए थे पिछले क्वार्टर क्वार्टर टू में, उसमें कंपनी को चौदह लाख का लॉस हो गया था, इसकी वजह से कंपनी के ऊपर डेप्ट बढ़े हैं। हालांकि यदि बात करें इस कंपनी की एफ एफ सी एफ जिसको फ्री कैश फ्लो कहते हैं, यानी कि कंपनी के पास कितना रिजर्व पैसा है, तो रिजर्व पैसा देखेंगे तकरीबन ये भी इस कंपनी के पास तीन करोड़ छत्तीस लाख के आसपास है, जो काफ़ी शानदार बात है। यानी कि Shalimar production के पास जो मटेरियल होना चाहिए और आगे बढ़ने के लिए जितनी सारी चीज़ें होनी सभी चीज़ें हैं, इसलिए इसमें भी आपको लंबी अवधि के लिए निवेश करने के बारे में सोचना चाहिए। और एक बात मैं बताना चाहूँगा, किसी भी कंपनी में आप इन्वेस्टमेंट करें, इन्वेस्टमेंट करने से पहले अपनी जाँच परख जरूर कर लीजिएगा और आपका व्यू लॉन्ग टर्म का होना चाहिए, तभी आप इन penny stocks में पैसा कमा पाएंगे। उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद तो लाइक सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा और कोई भी आपका सवाल है मन में कुछ आप पूछना चाहते हैं तो हम comment में पूछ सकते हैं, या पर्सनली मुझसे जुड़कर बातें करना चाहते हैं तो आप मुझे Instagram पर भी फॉलो कर सकते हैं, जिसका लिंक इस वीडियो को डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। बाकी मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद, शुक्रिया।